आप देख रहे हैं दखल न्यूज माराश्ट विदान सबा के नए अध्यक्ष कॉंग्रेस नेता नाना पटोले पहले भाजपा के साथ थे उन्होंने पहले कहा था कि उन्हें निर्विरोध चुने जाने की उमीद है विधर्व में सकोली निर्वाचन छेतर का प्रतिन जित्व करने वाले 56 वर्ष ये नेता ने कहा कि भाजपा को लोकतंत्र में उमीदवार को मैदान में उतारने का दिकार है मगर महाराष्ट में यह परंपरा रही है कि अज्डेक को निविरोध चुना जाता है यह परंपरा जारी रही विधान सभा में भाज़पा लिधायक जेवेंदर फड़िस ने कहा कि हमने विधान सभा इस्टी करके पत्पिले किसान कतोरे को नामित किया था लेकिन सरदली बैठक में अन्य दलों ने हमसे अनुरोध किया और यह परंपरा रही कि स्टीकर को निविरोध नेख्त किया जाता है इसलिए हमने अनुरोध स्विकार कर लिया और अपने उमीदवार का नाम वापस ले लिया और तलग है कि पटोले चार बार से विधायक रहे हैं उन्होंने साल 2014 में कॉंग्रिस का दामन छोड़कर भाज़िपा की टिकेट पर लोग सभाचुनाव लड़ा था उन्होंने भंडारा गोधिया सीट से राकामपा के मजबूत नेता प्रफुल पतेल को हराया था हाला कि दिसंबर 2017 में उन्होंने प्रधान मंत्री नरिन मोधी और ततकाली मुख्य मंत्री देविन फंड़िस के साथ मध्वेदों के बाद भाज़िपा छोड़ दी और वापस कॉंग्रेस पार्टी में लोड़ा थे इन दोर में प्रेस की आजादी पर कॉंग्रेस सरकार ने अगोशित आपातकाल लगा दिया है हानी ट्रेप मामले पर लगतार सांजा लोग स्वामी के खुलासों से नेताओं और अधिकारियों की आईयाशियों का खुलासा हो रहा था इसके बाद मधिप्रदेश सरकार इस अख़बार से इस कदर धेभीत नजर आए कि उसने अख़बार और उससे जुड़े संस्थानों पर छापामार कारवाही की इस कारवाही के दौरान इसकादर पुलिस लगाए गई जैसे कोई बड़ी आतंगवादी घटना हो गई हो या पुलिस कोई बहुत बड़ा ओपरेशन करने आई हो अंदर गये हैं अंदर गये हैं अंदर जाने के बाद पुलिस लगा ने मारा किसको मारा है मुझे मारा और किसको मारा है अब ला तो मैं अंदर गया मुझे मारा केमरा भी खीना आपका केमरा भी रख लिया था अब भी केमरा मिला है जो फॉटो निकीज़ पाएगा कोई फोटो निखीज पाएगा कोई अपना वीडियो का पर कोई अपना शॉट निवना पाएगा आप संजो सरकार की पुलीस की प्रशाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाषाष उन अयाश नेताओं और अफसरों का खुलासा कर रहा था जो हनीट्रेट के चक्कर में गैंग से जुड़े लोगों को अनुचित लाप पहुचा रहे थे इन अफसरों और नेताओं के दो-दो चेहरे सामने आ रहे थे लड़कियों के लिए ये अफसर किसी भी हद तक जा सकत लोगस्वामी के मालिक पत्रकार जीतु सोनी के निवास और संस्थानों पर यह कारवाहि की गई पत्रकारोंने सरकार के इस कडम की कड़ी आलोचन की है कमला सरकार के अधिर इंदौर पशार्शनदारा जिस तरीके से सांजा लोगस्वामी अखवार को दवाने की कोशिच की गई है उसकी डिजिल प्रेस क्लब कड़े शब्दों में निंदा करता है और कमनला सरकार से उम्मीद रखता है कि दोशियों पर कड़ी से कड़ी कारवाई की जाएगी हनी ट्रेप मामले में जिस प्रकार सफेद पोसों को ब्यूरोक्रेशी को जो समाचार पत्रों के माध्यम से उन्हें नंगा किया जा रहा है उस सारे मामले से सरकार भैबीत है प्रशास्निक तबका भैबीत है और वो घबराया हुआ है यही कारण है कि इंदोर से प्रकाशित लोकप्रिये सांजा लोकस्वामी समाचार पत्र पर जो कारवाई की गई है वन्नकेवल प्रेश की स्वत्रता पर हमला है बलकि मध्यप्रदेश के उस मीडिया को जिसकी पीत पत्रकारिता में कभी रुची नहीं रही जो मीडिया राजेंद्र माथूर प्रभाश जोसी के आदर्सों को लेकर के मध्यप्रदेश की पत्रकारिता कर रहा है उस पर ये सीधा सीधा हमला है और ये हमला पिसी भी स्थिती में को यूझ कार यूनियन ब्रदास्त करेंगी समाचार पत्र शंचाल को शोचना चाहिए यदि उनके पास जब संजा लोक स्वामी के शंची न करना चाहिए तो इस पष्ट है कि मीडिया अपना धर्म निभा रहा है और उस धर्म को रोकने के लिए प्रशाश्निक तपका और सरकार परदे के पीछे से करवाई कर रही है मीडिया की स्वतनतक्ता प्रहमला किसी विश्थिति में बरदास्ट नहीं किया जाएगा हनी ट्रैप मामले में शिवरास से लेकर कमलनास सरकार तक के कई नेता और अफसर हनी में नजर आए हैं बड़े पदो पर बैठे कुछ अयाश अफसरों की मीडिया के करण नीन उड़ी हुई है यही वज़ा है कमलनास सरकार और उनके अफसरों को मीडिया पर अगोशित आपा लगाना पड़ रहा है इन दौर से प्रकाशित होने वाले सांध्य दैनेक लोगस्वामी समचार पत्र लगातार हनी ट्रैप मामले में सफेद पोशों के काले कार नामों को उज़ागर किये जाने से सरकार बौखला गई है लोगस्वामी अखवार के प्रमुख जीतु सोनी के इन दौर शेहर में स्थापित विविन प्रतिष्ठानों पर भारी पुलिस पल की मौझूदगी में विदुद विवाग, खादे विवाग एवं राज्य के अधीन आने वाले विवागों ने कुछ ज्यादा ही सक्रियता दिखाई पुलिस और प्रशाशन ने शाम से ही छापा मारने की रणनीती तैयार कर ली थी राज साड़े ग्यारा बजे पुलिस नगरनिगम बिजली कंपनी आवकारी विवाग, खाद विवाग के अमले ने एक साथ गीता भवन और साउथ तुको गंच इस्थित दो होटलो, न्यू पलासिया इस्थित रेस्रा, प्रेस कॉंप्लेक्स इस्थित मीरिया हाउस, कनाडिया रोड इस्थित निवास पर एक साथ छापा मारा मौके पर पहुझे पुलिस अफसरो और संस्थान के कारता भरता के बीच जम कर हुजजत हुई, उन्होंने कहा कि आप किस तरह की कारवाही करने आए हैं, उन्होंने भारी पुलिस बल लाने पर आपत्ली ली और अत्रिक्ट बल हटाने के लिए कहा SDM राके शर्मा ने संस्थान से जुड़े अमिच सोनी से कहा कि वे सर्चिंग करने आए हैं और उन्हें ना रोका जाए, सोनी ने कहा कि सर्चिंग के लिए दो तीन अफसर जा सकते हैं, इसके बाद चुनिंदा अफसरों की टीम कारवाई करने भीतर पहुंची, हानी ट्रै के इसके फुटेज भी बताए जा रहे हैं, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष्ण ने कॉंग्रेस पर हमला करते हुए कहा कि कमलनास सरकार को बीजेपी सांसदों से सवाल पूछने का कोई अधिकार नहीं है, कॉंग्रेस जूट की राज़िती कर रही है, खुद की गलतियों का ठीकरा बीजेपी सांसदों के सिर्फ और जा रहा है, प्रदेश में ना तो किसानों का कर्ज माफ हुआ और ना ही उनको खाद और यूरिया मिल पा रही है, प्रदेश में किसानों के इस्तिती बत्तर होती जा रही है, राकेश सिंग ने दावा किया कि राजसरकार ने एक हजार करोड प्रशाशने कारे में खर्च कर रही है। केंद्र सरकार ने अपनी तरफ से स्वयम होकर वहां से दल को भेजा। दो-दो बार दल यहां पर आए ताकि यहां पर आकलन करके और उसकी रिपोर्ट दे सके। और उसके बाद केंदर सरकार ने 1000 करोड़ रुपे की राशी मध्यपरदेश सरकार के पास भीजी हम पूझना जायते हैं मध्यपरदेश के मुख्यमंतरी और कॉंग्रेस की सरकार से कि वो बताएं कि एक हजार करोर रुपे में से कितना पैसा किसानों को अभी तक इनों ने बाटा आप सौ करोर रुपे नहीं बाट पाए अभी तक किसानों को ये पैसा आपको प्रशासने खर्चों को चलाने के लिए नहीं दिया गया है ये पैसा किसानों को देने के लिए दिया गया है कि आवन फेल हुए शिक्षकों को ट्रेनिंग देका चौधा ख्तूबर को फिर से परिक्षा लिए लेकिन दूसरी बार भी 84 शिक्षक 33 प्रतीशत के कम अंग लाकर फेल हो गए जिसके बाद अनो तीन हुए 20 शिक्षकों को चितावनी देते हुए हाई और हाई सेकेंडरी स्कूल के शिक्षकों को प्राथमिक वा माधमिक शालाओं में भेजने की कारवाही की जई जिन स्कूलों के रिजट्स कमजोर आ रहे थे बिलो 30 परशेंट 0 से 30 परशेंट के जो रिजट्स वाले इसकूल थे उनको हम लोगों ने आइडिटिफाइड करकी सब्जेक्ट बाई उन सिक्षकों की बारा जूम को परिक्षा हम लोगों ने की थी जिसमें 5,899 शिक्षक 12 परिक्षा में बैठे थी और उसमें से 1351 सिक्षक फैल हुए थे जिनके मार से बिलो 50 पर्शेंट थे तो हमने किताब भी उनको एलाउट की थी कि प्रिसिक्षण भी दिया उसके बाव जूद भी 84 सिक्षक के 33 पर्शेंट से कम अंकला है वो फैल हो गए सोला सिक्षकों को इस पूर बिभाग में 20 साल की नौकरी या 50 साल की उमरवाले फॉर्मूले से बहार आने वाले 20 सिक्षकों की विभाग ये जांच शुकर दी है बताय जा रहा है कि ट्राइबल विभाग के 20 सिक्षकों की जांच संबंदित विभाग द्वारा की जा रही है फेल हुए शिक्षकों में दो के दस्तावेजों की जांच इस्कूल शिक्षा विभाग द्वारा की जा रही है चतरपूर में अस्पताल प्रभंदन की लापरवाही साफ नजर आ रही है नस्बंदी ओपरेशन के बाद बैड नहीं मिलने से मरीज महिलाओं को मजबूरी में ठंड में जमीन पर लेटना पड़ा महिलाओं की इतनी दुर्दशा की जैसे वो इंसान नहीं कोई जानवर हो अस्पताल के यहालात हैं कि महिला को उपरेशन के बाद स्ट्रेचर के बजाए परिजनों को हाथ में उठा कर ले जाना पड़ा मध्यप्रदेश में स्वास्त सुविधाएं बेहतर होने के बजाए सरकार के दावों की तरहां अब खोकली नजर आ रही है स्वास्त सेवाएं सुधरने के बजाए बिगड़ती जा रही है हम अपनी भावी जी को नशबंदी के आपरेशन करवाने आये जो कि उनको अभी इंज्एक्शन भी लग गया है नशेका तो पर अभी नशे में और आभी कोई आया भी नहीं है वहां कोई है भी नहीं और यहां देखिए कोई प्लंग की लिता रहे हैं जी जमीन में गुद्धा बिचा के लिटा रहे बाग बश्ता तो कोछ है नहीं अब समस्जा यही है कि हमारा मरीज जमीन पर लोटे लेटे गा और पलंग की विवस्ता नहीं है हमारी बहु यहां पर आये हैं और पलंग अलंग लेटे हैं बच्चे परिशाने बाहर वह अंधर विंजिक्शन लगे हैं और उनका खतम हो भी वाला है उनका नसा डॉक्टर साब यहां आनी रहे हैं कब तक देख रहे हैं अज यह बच्चा दो बारा हम अंदर लेके हुआ है पलंग तो नीची बिच्चा है विश्टर पलंग अलंग कोछ नहीं है यह तस्वीरे जिलास पताल की हैं जहां महिलाओं को नसबंदी ऑपरेशन होने के बाद लेटने की जगां तक नहीं मिले उन्हें ठंड में जमीन पर लेटाये जा रहा है अव्यवस्था इसकदर है कि महिलाओं को लाने और वापसी में ले जाने के लिए कोई सुविधान नहीं दी जा रही है साथ ही उनको ऑपरेशन के बाद बाहर लाने के ले स्टेटर पक नहीं दिया जा रहा है जिस से परीजनों को ही महिलाओं को अपने हाथों में उठा कर लाना पड़ रहा है इस तरह आज कराकर कारवाही की बाद भी कर रहे हैं। आज कर रहे हैं। आज कर रहे हैं। आज कर रहे हैं। सब्जी मंडी के फुटकर व्यपारियों ने अपनी दुकाने बद रखी। आज कर रहे हैं। जिसके बाद व्यपारियों ने एक दिन अपनी दुकाने बंद रखकर विरोध जताया। और प्रशाशन के खिलाब जमकर नारेबाजी। जिसके बाद में नहीं मानी जाएगी हम लोग उसपर बैट कर भी चार्ड भी करेंगे और भूख और ताल भी करेंगे। व्यपारियों ने एक पहुँचकर डिप्री कलेक्टर को कलेक्टर के नाम क्या 500 वपा डिप्री गलेक्टर बीपी पांडे ने कहा कि इस बारे में कलेक्टर से चर्चा की जाएगी जिसके बाद ही कोई निर्णे लिया जाएगा बाए ना कि यह जाने पर धर्ना अंदूलन किस्ता तावनी दीगे जानकरी मिली तो वहां पर हमने देखा कि नसी के आलत में रात में कुछ लोग निकल रहे हैं तो उसकी पूरी जानकारी के लिए हम जब पी आई यू विवाग गय तो पी आई यू विवाग में अपनी ख़ करने का बोला और जिसके जलते हमको ऐसे में काफी अस्विदा गई जिसके बाद तुरंत आए हमने आला अदिकारियों को सूचना दी उसकी कि हमको एफाइयर के हम कबरेज के दोना रोका गया तो आज हम आए हैं स्रम जी पत्तकार संकटन द्वारा और सब लोग यही चाहत इसे अधिकारियों पर कारवाहियों हो जाते हैं deeds का अधिकार इंग소 धन्येक्त गॉज्तागी ना करे किया किसी पत्तकार को पाष्था श्रव दिघवार और के लिए परेज घाय हुए थे जिसमें मांग की जाई कि संबंदित करमचारी उपर सक्तिकारवाई थी अगर सक्तिकारवाई नहीं की हो थी तो हम सीधरी अंदुलन के लिए बात दोंगे कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री कवलनात के आदेशों की अभिलना है नर्सिंग्पूर के पियाईउ कार्याले के एक अधिकारी मनीश दुबे में कवरिश करने वाले पत्रकार शेलेंद्र तिवारी के साथ अभधर व्यवहार किया साथ ही खबर रोकते हुए एफ आई आर कराने तो मैं इसको देखता हूँ जाज करवाता हूँ ने ये तो गलत हुआ है जो भी है मैं आज स्कलेक्टर साथ को अगत कराऊंगा कि कौन अधिकारी था कौन करन्चारी था और क्या था इसके वीडियो फूटेज भी दिखा है आपने आपने साथ को अगता है पुलिस ने दो माववादियों को धेर कर दिया चनिवार को हुए इस एंकाउंटर की पुष्टी पुलिस ने की बताया रहा है कि पुलिस और नक्सलियों के भी एक मुद्भेड भामरागर इलाके में हुई पुलिस ने बताया कि नक्सली पीपल्स, लिबरेशन, गुरिल्ला, आर्मी सब्तहा की तैयारियों में जुटे थे माववादी 2 से 8 दिसंबर तज इस सब्तहा को मनाने वाले थे इसी दोरान एंटी नक्सल ऑपरेशन कमांडों के जवानों ने नक्सली कैम्प में खुसकर कैम्प को तभा कर दिया इस मुद्भेड में दो नक्सलियों के चवों को बरामत कर लिया गया है इसके साथ ही चार बंदूग और प्रेशर कुकर बम बरामत किये गये हैं भारती रेलवे कैटरिंग एंट टूरिजन कॉर्परेशन द्वारा भारत के बिविन राज्जियों से लोगों की सुविधा को देखते हुए भारत दर्शन यात्रा निकालने जाने की योजना चलाए जा रही है जिसके तहट एक ट्रेन रीवा से यात्रियों को लेकर दक्षिल भारत के प्रमुक धार्विक एवंपरेटक्स थलो पर भ्रमन कराएगी बताया जा रहा है कि 15 जनवरी 2020 को यह ट्रेन रीवा के रेलवे स्टेशन से रवाना होगी जो की मैसूर, बैंगलोर, कन्याकुमारी, त्रिवेंडरम, मदुरई, रामेश्वर, एवं, सुरुपती बालाजी का ब्रमन कराते हुए पुनहा 27 जनवरी को रिवा वापस आएगी रेलवे बोर्ट के छेदरे प्रवंदर केके सिंग ने पताया कि इस यात्रा में लोगों को सर्व सुविधायों के विवस्था के साथ भ्रमन कराया जाएगा मंदिर हैं मठ हैं वहाँ पर जाएगी और जितने भी यात्री रहेंगी सभी यात्रियों को दर्शन कराये वहाँ पर लोकल रोकने का रेज़मेंट किया जाएगा और पूरा 13ा दिन का यह तूर रहे गा इस तूर में लोगों को बहुत इक किफाईती दर पर सभी सुविध आपको बता दे रेल्वे बोर्ट के द्वारा रीवा से ऐसी पहली यात्रा निकाली जा रही है जिसमें उन्हें सर्व सुबिधायोक्ति विवस्था के साथ भारत दर्शन का अफसर मिलेगा वहीं इस यात्रा को लेकर रीवा रेल्वे स्टेशन में भी तैयारिया जोरो पर हैं तथा यात्रियों की बुकिंग सही तमाम दिवस्थाओं का जाइजा लिया जा रहा है दर्शनी इस्थल में पहले ये गाड़ी मैसूर जाएगी मैसूर के बाद फिर बैंगलोर फिर कन्या कुमारी फिर त्रिवेंद्रम फिर मदुरई और फिर रामेश्थुरम के बाद तिरुपती बाला जी के दर्शन करते हुए वापस ये रिवा आएगी कॉंग्रेस विधायक की धंकी पर सांसत प्रग्या ठाकोर ने पलतवार किया और कॉंग्रेस को चुनौती देते हुए ट्विट किया कि कॉंग्रेसियों को जिंदा जलाने का पुराना अनुभव है 1984 में सिखों को और नैना सहानी को तंदूर में जलाने का अनुभव है मैं 8 दिसंबा शाम चार बजे ब्यावरा के मुल्तानपुरा में आ रही है जला दीजे गोट से विवाद के दोरान ब्यावरा से कॉंग्रेस के विधाय गोवरधन दांगी का बड़वूलापंद सामने आया था और उन्होंने भाज़पा सांसा प्रगया ठाकर को जिंदा जलाने की ठमकी देखी दांगी ने कहा है कि प्रग्या ठाकुर कभी सामने आएं तो उसका पुतला नहीं बलकि उसे पूरा साक्षा जला भी देंगे पूरा पुतला नहीं प्रग्या ठाकुर कभी आई भी तों साक्षा जला भी देंगे प्रग्या भी कांगर्स की मीडिया प्रभारी शोबा ओजा भी इस सबसे खिंद नजर आई और कांफरेंस के दौरान कुछ फर्जी माईकाईडी उन्होंने अपने साथियों को भी दिखाई जिसके बाद कई तथाकतित पत्रकारों से उनके संसान उनके कार्ड के बारे में जानकर रिली बताते हैं जल्दी ही कांगर्स ऐसे लोगों को प्रतिवन दिख कर सकती है जिनका खबरदारी या पत्रकारता से सीधा कोई सरुकार नहीं है कांगर्स सुतों का कहना है कि पार्टी के कुछ निताओं ने ऐसे लोगों को तवज़ो दी अब पार्टी अपने निताओं को भी असली और नखली मीडिया के बीच में बेद करने को कहेगी कार्याले में जम्हें नखली मीडिया वालों से असली मीडिया के लोगों को भी काम करने में दिक्तों का सामना करना परता है और असल मीडिया के लोग ऐसे फर्जियों से दूरियां बना कर रहते हैं आप देख रहे हैं दखल नियूज आप देख रहे हैं दखल नियूज